Hello guys, Learn Computer के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो हमारी Programming Languages होती हैं उनके बीच में क्या Difference होता है, यानी Programming Languages के बीच में क्या अंतर होता है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत डिटेल्स में बताऊंगा, वीडियो को पूरा आखिरी तक जरूर से देखिएगा, आपको सारा कुछ अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो जैसा कि आप जानते हो, जो हमारी Programming Languages होती हैं वो हमारी चार तरीके से उनको हम डिवाइड कर सकते हैं, चार तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक कैटेगरी Low Level Languages की हो जाती है, एक होती है Middle Level Languages होती हैं, High Level Languages होती हैं और हमारी मशीनी लैंग्वेज होती है। तो इन चार कैटेगरीज में हम Programming Languages को कैटेगराइज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Low Level लैंग्वेज क्या होती है। तो गाइस, Low Level लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेजेस को कहा जाता है जिनके अंदर प्रोग्राम्स को लिखना या प्रोग्राम्स को पढ़ना, उसको समझना काफ़ी ज़्यादा कठिन होता है। यानी कि जो Low Level लैंग्वेज होती हैं हमारी, उनके अंदर जब भी आप Programming करते हो तो प्रोग्राम को लिखने में आपको दिक्कतें आती हैं या लिखने में थोड़ी कठिनाइयाँ होती हैं और उनके प्रोग्राम को लिखने में, समझने में, याद करने में दिक्कत होती है, या कहें तो उनको लिखना थोड़ा हार्ड होता है, कठिन होता है। और जो हमारी Middle Level Languages होती हैं, तो Middle Level Languages ऐसी Programming Languages को कहा जाता है जिनके जो प्रोग्राम्स होते हैं उनको लिखना, उनको समझना, उनमें कोड करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन Low Level Languages के Comparison में थोड़ा आसान भी होता है। जो Middle Level Languages होती हैं वो Low Level के Comparison में ज़्यादा आसान होती हैं, Low Level हमारी कठिन होती है। और अगर हम बात करें High Level Languages की, तो High Level Languages ऐसे लैंग्वेजेस को कहा जाता है जिनके अंदर प्रोग्राम्स को लिखना बहुत आसान होता है, उनके अंदर प्रोग्राम को कोड करना, प्रोग्राम को समझना या उसके अंदर प्रोग्राम को लिखना, ये सारी चीज़ें करना बहुत आसान होता है। तो High Level लैंग्वेज में लिखा गया प्रोग्राम आप आसानी से समझ लोगे और जो Middle Level लैंग्वेज का प्रोग्राम होगा उसको समझने में आपको थोड़ी दिक्कत आएगी। और जो हमारी Low Level Languages होती हैं उनके अंदर प्रोग्राम्स को लिखने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। और अगर हम बात करें मशीनी लैंग्वेज की, तो मशीनी लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज को कहा जाता है जिसके अंदर Programming करने में, प्रोग्राम लिखने में आपके पसीने छूट जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मशीनी लैंग्वेज, जैसा कि आपको पता है मशीनी लैंग्वेज किसे कहते हैं, जो हमारा Computer होता है वो जीरो और वन के बेसिस पर काम करता है। तो जीरो और वन में ही कोडिंग करी जाती है। तो जो कोडिंग जीरो और वन में करी जाती है उसी कोडिंग को हम मशीनी लैंग्वेज बोलते हैं, मशीनी भाषा बोलते हैं। तो, तो मशीनी लैंग्वेज का जो प्रोग्राम होता है, जो कोड होता है, उसको समझना, उसको कोड करना, उसको याद करना, ये बहुत कठिन होता है सभी लैंग्वेजेस के Comparison में। यानी कि मशीनी लैंग्वेज का कोड सबसे कठिन होता है और उससे सरल होता है Low Level का, उससे सरल होता है Middle Level का और सबसे सरल होता है High Level लैंग्वेज का। ऑलराइट गाइस, चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं इसके एग्जाम्पल्स के बारे में। तो गाइस, अगर हम बात करें Low Level Programming Language के एग्जाम्पल के बारे में, तो Low Level के एग्जाम्पल हैं जैसे Basic है, पर्ल है, एडा है, ये सारी की सारी जो Programming भाषाएं हैं ये Low Level की कैटेगरी में आती हैं। और अगर हम बात करें Middle Level Programming Languages के बारे में, तो इसके एग्जांपल में जैसे हमारी असेंबली लैंग्वेज है, फॉरट्रैन लैंग्वेज है, कोबोल लैंग्वेज है, तो ये सारी जो लैंग्वेजेस हैं ये हमारी Middle Level लैंग्वेज कही जाती हैं। और अगर हम बात करें High Level के एग्जाम्पल्स के बारे में, तो High Level में जैसे हमारी सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है, एच टी एम एल है, सी एस एस है, सी एस है, सी शार्प है, एसक्यूएल है। तो ये सारी जो Programming भाषाएं हैं ये हमारी High-level कहलाती हैं। तो इन Programming लैंग्वेज के अंदर जो प्रोग्राम लिखते हो आप, जो कोड लिखते हो वो बहुत आसान होता है as compare to middle level language और Low Level language. Alright guys, और अगर हम बात करें मशीनी लैंग्वेज के बारे में तो इस मशीनी लैंग्वेज के अंदर जो कोड होता है वो पूरा का पूरा कोड बाइनरी कोड में लिखा जाता है। बाइनरी कोड का मतलब जीरो और वन। पूरा जो कोड लिखते हो आप उसके अंदर सिर्फ दो ही कैरेक्टर होते हैं, या कहें तो दो ही नंबर होते हैं, एक जीरो एक वन, जिसे हम बाइनरी डिजिट, बाइनरी कोड या पल्स भी बोलते हैं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो हमारी जो मशीनी लैंग्वेज होती है उसके अंदर जब कोड किया जाता है तो कोड सिर्फ दो ही डिजिट में किया जाता है, जीरो और वन में। इसीलिए इसके कोड को करना, कोड को याद करना, कोड को लिखना बहुत कठिन होता है एज़ कंपेयर टू हमारी अदर Programming Languages. ऑलराइट गाइस, चलिए आगे चलते हैं। तो गाइस आगे लिखा हुआ है जो हमारी मशीनी लैंग्वेज होती है इसको कंपाइलर की आवश्यकता नहीं पड़ती है, या कहें तो इसको कंपाइल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मशीनी लैंग्वेज के अंदर जो कोड लिखा जाता है उस कोड को लिखने के बाद आपको उसको कंपाइल नहीं करना पड़ता है, वो डायरेक्ट रन हो जाता है, क्योंकि कंपाइलर की आवश्यकता पड़ती ही नहीं। आपका जो Computer होता है वो भी जीरो वन को समझता है और मशीनी लैंग्वेज के अंदर जो कोड लिखा जाता है वो भी हमारा जीरो वन पे ही चलता है। तो इसीलिए मशीनी लैंग्वेज के कोड को कंपाइल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, उसको कंपाइलर की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन जो हमारी अदर लैंग्वेजेस होती हैं इनको मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए हमें कंपाइलर की आवश्यकता पड़ती है, तभी इन लैंग्वेजेस का कोड हमारे Computer को समझ में आता है। ऑलराइट गाइस, आगे अगर हम बात करें इनकी प्रोसेसिंग स्पीड को लेकर तो गाइस जो हमारी High-level लैंग्वेज होती हैं, जो Low Level लैंग्वेजेस होती हैं, इनकी प्रोसेसिंग स्पीड भी अलग-अलग होती है। कैसे? तो जो हमारी Low Level लैंग्वेजेस होती हैं उनकी जो प्रोसेसिंग स्पीड होती है बहुत फास्ट होती है, लेकिन जो हमारी Middle Level लैंग्वेजेस होती हैं उनके अंदर जो कोड लिखते हो वो as compare to Low Level language थोड़ा स्लो होता है। और जो हमारी High-level लैंग्वेजेस के अंदर कोड लिखा जाता है तो वो बहुत ज़्यादा स्लो होता है वो, क्योंकि High-level का जो कोड होता है ना वो आपको तो समझ में आ जाता है लेकिन Computer को देर से समझ में आता है, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए कंपाइलर की आवश्यकता पड़ती है और कंपाइलर उसको धीरे-धीरे करके उसको प्रोसेस करता है, तब Computer को समझ में आता है। और अगर हम बात करें मशीनी लैंग्वेज के बारे में तो जैसा कि मैंने आपको बताया मशीनी लैंग्वेज का कोड जो होता है वो जीरो और वन में लिखा होता है और Computer को भी जीरो और वन ही समझ में आता है, तो इसीलिए इसका जो कोड होता है उसकी जो प्रोसेसिंग स्पीड होती है बहुत फास्ट होती है, या कह सकते हैं कि इसमें प्रोसेस करने की आवश्यकता पड़ती ही नहीं। तो इसमें आप डायरेक्ट अपना कोड लिखिए और उसको रन कर दीजिए, उसको प्रोसेस करने की, उसको कंपाइल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, मन में कोई सवाल हो तो कमेंट कर दीजिए, और Computer और कोडिंग से रिलेटेड ऐसी और ज़्यादा वीडियो सीखने के लिए Learn Computer चैनल को अभी सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।